आज की इस वीडियो में बात करेंगे संजीब कुमार से जुड़े दिल्चस्प किसी के बारे में जिसमें संजीब कुमार का असली नाम क्या है क्यों उन्हें संजीब कुमार के नाम से पुकारने लगे थे जबकि उन्होंने किनकिस हिरोंने से प्यार किया लेकिन आगिर साध नहीं की और आजीबन आबिवाहित रहे और मरते दम तक किसी से प्यार नहीं किया वो गरल्च यानि की भूमेन पर विश्वास नहीं करते थे इसी कान उनकी कोई भूमेन दोस्त भी नहीं थी ऐसा क्या था जानेंगे इस वीडियो में तो बने रही मेरे साथ चैनल को सेर हालels में संजीब कुमार पर प्रकासित हनीफ जवेरी और सुमनत वत्रा की किताब में है पेनुगईश प्रकासन में छपी और N एक्टरस के को संजीब कुमार की आप धिकारित पैयोग्रॉपिक कह जाता है उनकी मौत के 36 सालों तक संजीब कुमार के जीवन सपर को बताने बारी कोई किताब मौजूर नहीं थे इस कमी को काफी हद तक हनीफ जवेरी और सुमंत बत्रा की किताब ने पूरा किया संजीब कुमार वैसे तो जराब के इस दने आदी थी कि इस सपर में संजीब कुमार का साधी सुधा नूतन और हेमा मालनी के साथ अभेर जैसा समन्द भी रहा लेकिन दोनों की मावले में बात अटकी गई इसका बादल सुलचणा पंडित सहीत कुछ अनिस अपने त्रियों के साथ भी उनका संबंद की चर्चा हुई लेकिन संजीब कुमार ने साधी नहीं की और सराप के नसे में उनकी बीमारी को कहीं बढ़ावा और मिल गया करीर के चमकते दोर के महस है तिस साल की उम्र में उनके ने पहली बार हाड अटेक अट आया लेकिन उन्होंने अपनी जीवन सेली से कोई भी बहुत बदलाब नहीं किया इसका खामीजा उन्हें भोत ना पड़ा और जल्द ही उन्हें दोसरा अटेक भी आया इसके बाद संजीवन ने अमेरिका जाकर अपनी ओपन हार्ड सरजरी भी कराई बेजब अमेरिका से लोटे तो उन्हें पूरी तरह ठीक हो जाने की उमीद थी लेकिन सिनेमाईस निर्माताओं के काम पर लोटने के आगरे और फसे हुए प्रोजेक्ट को पूरा करने की उनकी खुद की जिद ने उन्हें आराम का मौका ही नहीं दिया हाला कि हर साल 6 नमंबर को संजीब कुमार अपनी मा की यादों में डूप चाते थी 6 नमंबर 1980 को उनकी मा का निदन हो गया था और इसके बाद बेमहज 5 साल ही रहे पाए बिमारी का सामना करते हुए और लागातार फिल्मों में काम करते हुए संजीब कुमार के इस दोर को लेकर तमाम तरे की बातों की खूप चर्चा होती थी जिसमें उनके सराब की लट के साथ साथ कंजूस होना और महिलाओं मित्रों पर महरोसा नहीं करने जैसी बात भी सामिल थी कंजूसी की चर्चा होने की इस बच्चा तो ए भी थी कि संजीब कुमार बेहत सामान कपड़े पहना पसंद करते थी और आम फिल्म सितारों की तरे पहनावे पर बहुत चर्च नहीं किया करते थी हाला कि उनके नजदी की दोतों ने उन्हें इस बात का एहसास करा दिया था कि कोई भी उनसे मिलता जुलता है तो उसकी एक बचा उनका पैसा होता था इस पर संजीब कुमार ने थोड़ा बहुत यकीन कर लिया था और जीवन के आगरी सालों में बेज जल्दी दुसरे के साथ नहीं खुलते थे और जिससे मिलते थे उससे उतना वो अपना पन नहीं दिखाते थी और यही कांड उनका मुख कांड रहा जो वो अकेले पन से चीवन की अन्तिम सांस तक लड़ते रहे छे नम अबर उन्निस सो पचाजी को संजीव कुमार के निधन पर उनके दोस्त और साती कलाका दिनेस निंगुग ने हमीर जफेरी से कहा था कि अगर उनके सादी की होती तो बेज़ जादा दिन तक जीवित रहता वे आराम करना नहीं जानता था यह पास सरजरी के बाद भ भी हैं संजीव कुमार भले ही अपना परिवार बसा ना पाए हो लेकिन परिवार की एहमित उन्हें बिलकुल अंदाजा था लिया जा ना केवल अपने परिवार के लिए बलकि अदर बरबारों के भी मदद की बलकि दूसरों परिवारों के उजड़ते घरों को भी बसाया सत्रोगन शिर्णा जब और 15 सुनपून शर्णा से तनाब काफी बड़ गया तो उनोंने शुलजाने में संजीब कुमार का आम योगदान रहा बहीं संजीब कुमार का निधन हुआ तो उनोंने पार्ति पर्वीव के निकठ सत्रों श्रिना ने 48 घंटे तक बैठे रहे संजीव कुमार की बहन के अमेरिका से आने के बाद ही उनका अंतिम संसकार हुआ था उनकी मौत के खबर के बाद अगले दिन मुंबई में फिल्म डिस्ट्री में किसी तरह का कोई काम नहीं हुआ सारी की सारी सुटिंग कैंसिल कर दी गए थी संजीव कुमार में बैसे तो किसी ही फिल्म स्टार बरले नकरे नहीं थे लेकिन बे अमोमन सुटिंग के सेट पर लेट पहुचते थे उनकी अकलोती बचा ये थी कि बे सुभा तक सरा पीते रहते थे बावजूद उसकी लेट लपीकी के डारेक्टर और साती कलाकार बहुत नाराज नहीं होते थे क्योंकि संजीव कुमार अपने सोट केवल एक टेक में करने के लिए जाने जाते थे और पूरी फिल्म इंशीरी को पता था कि वे दुसरे कलाकार जिस काम को आठ घंटे में करते हैं वो संजीव कुमार मैस जार घंटे में कर लेंगे इसकी अलावा उनका होबरू सेंसर इतना चबरसर था कि साती कलाकार उनकी बातों पर हसे बिना नहीं रहे पाते थे लिहाज सेट पर उन्हें के पहुंचने से पहले जो तनाव परसरा होता था संजीव कुमार के पहुंचते ही चूमंतर हो जाता था हनी जफेरी के बतोर पत्रका संजीव कुमार को नजीद से देखा था उनके कई इंटर्विव भी किये थी और दावा ये भी है कि बाले बुट के अपने समराट दिलिप कुमार ने उन्हें संजीव कुमार पर किताब लिखने की सला दी जब बेसमाग्री जुठाने लगे तो उन्हें संजीव कुमार के एक दूसरे पर संसक सुमंतर बत्रा का चला और फिर दोनों ने मिलकर एक ऐसी किताब त्यार की जिसमें संजीव कुमार के जीबन की पूरी डिटेल मिलती है हनी जफेरी वताते हैं कि इस पुस्तक का काम तो दोजा नो में सुरू किया था फिर पांच साल तक इस पर काम नहीं हो पाया जफेरी वाला फैमिली की अपनी कुछ बजहें थी लेकिन इसके बाद मैंने संजीव कुमार को जानने बाले करीब 150 लोगों से इंटर्व किये वक्त चाहें जितना भी लगा हो लेकिन हम लोगों ने मुकमल किताब त्यार की जो आज आप लोगों की समझ उपस्तित है मिलते हैं अगले नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपनी फैमिली का ख्याल लगना चैनल को सेर लाइक सस्क्राइब जरूर करें झाल झाल